मुरदबाद के ठाकर दुआरा में दलित नर्स के साथ हुए दुशकर्म के मामले में अभयोगी सरकार का कड़ा एक्शन सामने आने लगा है मुरदबाद पे शाशन ने दुशकर्म आरोपी डॉक्टर शेहनवास के परिवार दौरा संचाले तीन मदर्सों को सील कर दिया है इस कारेवाई से योगी सरकार दौरा लिये जा रहा है कड़े एक्शन से जोड़ कर देखा जा रहा है सील किये गए तीनों मदर्सों के प्रवंदक मामले के दुशकर्म के मुखे आरोपी डॉक्टर शेहनवास के पितार शकल बताए जा रहा है हैं इन मदर्सां में मदर्सा अर्वय जर्वे सकलेब्र जम्य उल्बनत जटपुरा प्राइवेट जो अछ के बाद हुई सेलिंग सेलिंग की है कारवाई मुरदबाद के अलपसंख्यक अधिकारी एजडीम ठाकुरद्वारा मानी अरोडा और सियू ठाकुरद्वारा की मौजूद्गी में की गई कि मदर्सों के दस्ता बेजों की प्रारंभिक जाच के बाद ही इने सील किया गया है अलपसंख्यक विभाग और पिशाशनिक टीम द्वारा मदर्सों के पूरे दस्ता बेजों के गहन जान जारी है ताकि मदर्सों से संबंदि सभी पहलों की जानकारी प्राप्ट की जा सके कि उरे कब से संचालित किया जा रहा था देखे ठाकुर द्वारा में एक गटित हुई इसके करम में जो मुकदमे दर्ज हुए और तमाम करवाईया उसमें की गई है उसी करम में हमें यह पता चला कि जो आरोपी हैं उनके पिता के द्वारा पर मदरसे संचालित किये जा रहे हैं जो गाउ है जटपुर्पर के सर्या उसकी गहन्जाच की गई जया निकल के आया कि जो मदरसे राजपुरे सरिया में है वह सरकारी घूमी पर कुछ कि पाइए ग्सटेंड किया गया इस प्रकार से वह कामिएं कर देखते वए उसको ही शीड किया गया है जब ही उसकी रिपोर्ट बना के डिवे प्रसंद के इसके सांटी जो जटकूरा में जो मदर्सा स्केत है उसके संबंध में भी किसी प्रकार की कागज ऑफिस में अभी प्राप्त नहीं हुआ इससे यह प्रतीत हो रहा है कि वो भी इल्लीगल है गलत तरीके से बना हुआ है तो उसकी भी सिल्ग की फरवाई की गई है मेडिया रिपूर्स की माने तो उसके घॉक्स पर भी कोई इस तरीके का कोई इल्लीगल उसके बना हुआ था उसके कोई एक्षी अखिया गया है उनका अलग से कोई घंड नहीं है वो जो मदर्सा जो राज़दूर के सरियाग में उससी में अवासे थे सब्सक्राइब कर दो एक उसमें बेशक कि जाएगी अगर इसमें किसी प्रकार से एसे पत्थ अगर सामने आते यह संगठित रूट से गैंग बना के ऐसा कुछ महां पे कार्य किया जा रहा है तो इसमें जरूर गैंक्स्टराइब कामल बनाएजाएगे